श्री गुरु ग्रंथ साहब मांझ महला पंजवां। पर ब्रह्मी प्रभु मेघू पठाया, जली थली मही अली दह दिसी बरसाया। शांति पई बुझी सब तृष्णा, अंधु पिया सब ठाई जियो। सुख दाता दुख भंजन हारा, आपे बख्शी करे जियो सारा। अपने कीते नो आपी प्रतिपाले, पई पैरी तिस ही मनाई जियो। हे भाई, पर ब्रह्म प्रभु ने गुरु रूपी बादल भेजा है और जिसने जल थल पृथ्वी आकाश दसों दिशाओं में जल बरसाया है। उस जब उस गुरु उपदेश रूपी वर्षा से संपूर्ण तृष्णा बुझने से शांति होगी है और सब स्थानों में आनंद हो गया है। पर ब्रह्मी प्रभु मेघू पठाया, जली थली मही अली दह दिसी बरसाया। शांति पई बुझी सब तृष्णा, अंधु पिया सब ठाई जीव। हे भाई, वह हरि सुखों का देने वाला है और दुखों का नाश करने वाला है। सुख दाता दुख भंजन हारा, आपे बख्शी करे जियो सारा। आप ही जीवों की संभाल करता है, वह अपने रचे जीव को आप रक्षा करता है, इसलिए उसके चरणों में पड़ करके उसे मनाएं। अपने कीते नु आपी प्रतिपाले, पई पैरी तिस ही मनाई जियो। जाकी सरनी पिया गति पाइए, सांसी सांसी हरि नामो ते आइए। तिसु बिनु होरू ना दूजा ठाकरू, सब तिसे किया जाई जियो। क्योंकि जिस परमात्मा की शरण पड़ने से मोक्ष मिलता है, उस हरि के नाम का प्रत्येक सांस स्मरण करें। उसके अतिरिक्त कोई दूसरा ठाकुर नहीं है, क्योंकि सब कुछ उसी द्वारा निर्मित है।
जाकी सरनी पियागति पाई, सांसी सांसी हरि नाम ते आई। तिसु बिनोरु न पूजा ठाकरू, सब तिसे किया जाई जियो। तेरा मानु तानु प्रभ तेरा, तो सच्चा साब गुनी गहेरा। नानको दासु कहे बेनती, आठ पहर तो ध्याई जियो। हे प्रभु जी, हे हरि जी, तेरा ही मान है, तेरा ही बल है। हे सच्चे साहिब, तू ही गुणों को ग्रहण करने वाला है। नानक जी कहते हैं, मैं दास ये प्रार्थना करता हूं कि मैं आठ पहर तेरा स्मरण करूं। नानक दासु कहे बेनती, आठ पहर तो दू त्याय जियो। माझ महला पंजवा, सभे सुख पए प्रभ तुठे, गुर पूरे के चरण मनी बुठे। सहज समाधि लगी लिव अंतरी, सो रसु सोई जाने जियो। अगम अगोचर साबु मेरा, कट कट अंतरी वर्ते नेरा। सदा अलिपतो जियो का दाता, को विरला आपे पछाने जियो। जिस पर प्रभु प्रसन्न हुए हैं, उन्हें समस्त सुख प्राप्त हो जाते हैं। सभ्य सुख पए प्रभु तुठे। उनके मन में पूर्ण गुरु के चरण बसे हैं, उनकी सहज समाधि लग गई है, अर्थात प्रभु कृपा से स्वतः ही उनकी समाधि लग गई है और उनकी वृत्ति अंतर्मुखी हो गई है। वे आनंद वही मन जानता है जिसकी वृत्तियां आत्मपरायण हो। सहज समाधि लगी लिवि अंतरी, सो रस सोई जाने जियो। मेरा साब अगम तथा गोचर है, अगम गोचरु साबियु मेरा, कट कट अंतरी वर्ते नेरा। स्थूल दृष्टि से मेरा साहिब परे है, लेकिन वह प्रत्येक प्राणी के भीतर निकट ही विद्यमान है। वह प्रभु सदा निर्लिप्त है और जीवों को खान पान देने वाला है। ऐसे निसंग परमात्मा को कोई विरला ही पहचानता समझता है। सदा अली पतु जियो का दाता, को विरला आपू पछाने जी। प्रभु मिलने की एह निशानी, मनी इको सच्चा हुक्मु पछानी। सहजी संतोखी सदा त्रितासे, अंधो खसम के पाने जियो।
अगले पद में प्रभु मिलन की पहचान के संबंध में बताया है कि प्रभु मिलन की यही निशानी है कि मन परिपक्व करके अर्थात सुख दुख में समरस करके एक परमात्मा का सच्चा हुक्म पहचाना जाए। सुख दुख को एक समान समझ के उस परमात्मा का किया हुआ सब हुक्म समझना चाहिए। वे पुरुष स्वतः ही संतुष्ट होकर के सदैव तृप्त रहे हैं, क्योंकि स्वामी के पाने आदेश को मानने से उन्हें आनंद प्राप्त हुआ है। सहजी संतोखी सदा तिपता से अंधो खसम के पाने जियो। अथी दिती प्रभु देवन हारे, जनन मरण रोग सभी निवारे, नानक दास किए प्रभु अपने हरि कीर्तनी रंग माने जियो। जिनको दाता परमात्मा ने बाँध दी है, अर्थात सहारा दिया है, उनके जन्म, मरण आदि सब रोग निवृत्त कर दिए। नानक कहते हैं कि जिन्हें प्रभु प्रभु जी ने अपना दास बनाया, वे हरि के यश का आनंद भोगते। हथी दिती प्रभु देवनारे, जन्म मरण रोग सभी निवारे, नानक दास किए प्रभु अपने हरि कीर्तनी रंग माने जियो। माझ महला पंजवा, किन्नी दया गोपाल गुसाई, गुर के चरण वसे मन माही, अंगीकारू किया तिनी करते, दुख का डेरा डाया जियो। जिन पर गोपाल गोसाई ने दया की, उनके हृदय में गुरु के चरण बसे हैं। प्रभु जी ने उन भक्तों को अंगीकार किया है, अर्थात उन्हें स्वीकार किया है और जन्म आदि क्लेशों का डेरा गिराया है, अर्थात दुखों से मुक्त किया है। किनी दिया गोपाल गुसाई, गुर के चरण वसे मन माई, अंगीकार किया तिनी करते, दुख का डेरा टाया जियो। मणि तनी वसिया सच्चा सोई, बिखड़ा थानू न दिसे कोई, दूत दुश्मन सभी सज्जन होए, एको स्वामी आह्या जियो।
जिन्होंने मन तन में परमात्मा के वास को पहचाना है, उन्हें दुर्गम स्थान कोई दिखाई नहीं देता। अर्थात वह सर्वत्र उस प्रभु की, उस हरि की उपस्थिति महसूस महसूस करते हैं। जब एक स्वामी को चाहा, तब यमदूत रूपी दुश्मन भी सब मित्र हो जाते हैं। जो किछु करे सो आपे आपे, बुद्धि सियानफ कछु ना जापे, अपनिया संतानों आपे सहाई, प्रभु परम पुलावा लाया जियो। जो कुछ करता है सो आप ही करता है। बुद्धि से उपजी चतुराई कुछ भी ज्ञान नहीं पाती। जो कुछ करे सो आपे आपे, बुद्धि सियानफ कुछ ना जापे। जो भ्रमों का भ्रांतिजनक पर्दा था सो उतार दिया है। इसलिए प्रभु अपने संतों को आप सहायता करने वाले हुए हैं। चरण कमल जन का आधारो, आठ पैर राम नामू वापारो, सहज आनंद गावी गुरु गुण गोबिंद प्रभ नानक सरब समाहासिया जियो। भक्तजनों को प्रभु के चरण कमलों का सहारा है और वह आठ पहर राम नाम का व्यापार करते हैं। चरण कमल जन का आधारो, आठ पहर राम नामो व्यापारो। व्यापार करते हैं तो राम नाम का। नानक जी कहते हैं कि भक्त जन आनंद में मग्न होकर के उस गोविंद के गुण गाते हैं। सहज आनंद गावी गुण गोविंद प्रभ नानक सरब समाहिया जियो। जो सर्वत्र व्यापक है उस गोविंद के गुण गाते हैं, उस कृष्ण के गुण गाते हैं। माझ महला पंजवां, जो सच्चो मंदरो जितो सच्चो ध्याइए, सो रिद्धा सुहेला जितो हरि गुण गाइए, सा धरती सुहावी जितो वसी, हरिजन सच्चे नाम विटो कुर्बानो जियो। सच्चो वडाई कीम नहीं पाई, कुदरती कर्मों न कहना जाई, ध्याई ध्याई जीवी जन तेरे, सच्चो शब्दो मणि मान्यो जियो।
हे सत्य स्वरूप परमात्मा, वह मंदिर सफल है जिसमें तेरा स्मरण किया जाता है। वही हृदय सुखी है जिस हृदय में हरि गुण गाए जाते हैं। सो सच्चो मंदरों जितो सच्चो ध्याइए, सो रिद्धा सहेला जितो हरि गुण गाइए। यद्यपि गाना अर्थात वाणी का विषय है, हृदय का नहीं है, तथापि यहाँ गाने से हृदय में धारण करने का भाव है, हे हरि, वह धरती शोभा पाती, शोभा वाली है जहाँ तेरे संत बसते हैं। हे सत्य स्वरूप, तेरे नाम पर बलिहार हूँ। सा धरती सुहावी जितो वसी हरिजन, जहाँ पर हरिजनों का वास है वो धरती सुहानी है। सच्चे नाम विटो कुर्बानी जियो, सच्चो वडाई कीम ना पाई। हे सत्य स्वरूप, तेरी महानता का मूल्यांकन नहीं किया जा सकता। हे नेक शक्तियों वाले हरि, तेरा काम काज बखाना नहीं जा सकता। बारंबार तुम्हें ध्यान कर तेरे भक्त जन जीते हैं और सच्चे उपदेश का आनंद मन में भोगते हैं। ध्याई ध्याई जिवही जन तेरे सच्चो शब्दो मनी मानो जियो, सच्चो सलानो वड़ भागी पाई। गुर प्रसादी हरि गुण गाइए, रंगी रते तेरे तुद भावी, सच्चो नामो निशानो जियो। हे सच्चे, तेरा गुण स्तवन बड़े पुण्यों से प्राप्त होता है। तेरे गुण सतगुर की कृपा से गाए जाते हैं। जो तेरे प्रेम में अनुरक्त हैं सो तुझे भाते हैं, क्योंकि उनके पास सच्चे नाम का निशान है। हे सच्चे, तेरा अंत कोई नहीं जानता। सच्चे अंत न जाने कोई, थानी थनंतरी सच्चा सोई। सर्वत्र वही सच्चा व्यापक है। नानक सचू ध्याइए सद ही अंतर्जामी जानो जियो। नानक जी कहते हैं कि अंतर्यामी सच्चे, तू जानता है कि मेरी यही भावना है कि हमेशा तेरा ही स्मरण करूँ।
माझ महला पंजवां, रैनी सुहावड़ी दिनसु सुहेला, जपी अमृत नामो संत संगी मेला। घड़ी मूरत सिमरत पल वन्नी, जीवनु सफलो तिथाई जियो। कहीं रात्रि शोभनीय है और दिन भी सुखद है, जिसमें संतों का साथ मिलकर के अमृत नाम जपा है। रैनी सुहावड़ी दिनसु सुहेला, जपी अमृत नामो संत संगी मेला। जिस सत्संग में घड़ी मुहूर्त अर्थात दो घड़ी और पल स्मरण करते हुए बीते, उसी स्थान में जीवन सफल। सिमरत नामो दोख सभी लाथे, अंतर बाहर हरि प्रभ साथे। मैं बहु परमी खोया गुर पूरे, देखा सबनी जाई जियो। अगली पंक्तियों में स्मरण करने से भक्तों को क्या लाभ हुए हैं, ये बतलाया गया है। जिन्होंने नाम स्मरण किया है, उनके सब दोष समाप्त हो गए। सिमरत नामो दोख सभी लाथे। जो हरि ब्रह्मांड में है, उस प्रभु को उन्होंने साथ ही जाना है, अर्थात अपने आप को ब्रह्म रूप स्वीकारा है। अंतरी बाहरी हरि प्रभु साथे, पै पऊ परमु खोया गुरु पूरे देखा सबनी जाए जियो। जन्म मरण का जो भय और भ्रम था, उसे पूर्ण सतगुरु ने मिटा दिया है और तब समस्त स्थानों में परिपूर्ण प्रभु को देखा है। प्रभु समरथु वड उच्च अपारा, नव निधि नामु परे पंडारा, आदि अंति मधि प्रभु सोई दूजा, लवे न लाई जियो। वह प्रभु समर्थ है और सबसे बड़ा उच्च तथा अपार है। उसका नाम नव निधियों को देने वाला तथा भंडार को भरने वाला है। आदि, मध्य तथा अंत में वही एक पूर्व, पूर्ण प्रभु है और दूसरा कोई निकट नहीं लाया जाता। अर्थात ब्रह्म केवल एक है, उस जैसा अन्य कोई नहीं है। वह स्वजातीय, विजातीय एवं स्वगत तीनों से अलग है।
करी कृपा मेरे दीन दयाला, जाची को जाचे सादर वाला। देही दानु नानको जनु मांगे, सदा सदा हरि ध्यान जियो। हे दीन दयालु प्रभु, मुझ पर कृपा करो। मैं याचक संतों को चरण धूली चाहता हूँ। नानक कहते हैं, मैं दास आपसे माँगता हूँ, मुझे यह दान दो, मैं सदा तेरा स्मरण करूँ। मांझ महला पंजवा, ऐथे तू है आगे आपे, जिए जंत्र सभी तेरे थापे, तुदो बिन अवरू ना कोई करते, मैं तर ओट तुम्हारी जियो। रसना जपी जपी जीवे स्वामी, पार ब्रह्म प्रभु अंतर जामी, जिनी सेव्या तिन ही सुख पाया, सो जन्मो ना जुए हारी जियो। इस लोक में तो ही पूर्ण है और परलोक में भी तो आप ही है। ऐथे तू है आगे आपे, सूक्ष्म स्थूल सब जीव तेरे द्वारा स्थापित किए हुए हैं। जी जंत्र सभी तेरे थापे, तुझसे उत्तम कोई नहीं है। मुझे शीर रूपी आधार के लिए केवल आपकी शरण है। तो दो बिनु अवर न कोई करते मैं कर ओट तुम्हारी जीव। रसना जपी जपी जीवे स्वामी, पर ब्रह्म प्रभु अंतर जामी। हे स्वामी, जिहा तेरा नाम जप करके जीती है। हे पार ब्रह्म प्रभु, तू अंतर्यामी है। हे प्रभु, जिन्होंने तुझे भजा है उन्होंने ही सुख पाया है, और वे पुरुष जन्म मरण के पासे खेलने में नहीं हारते हैं। जिन्ना सेव्या तिन ही सुख पाया, सो जन्मो ना जुए आरे जियो। नामो औखदी जिन्नी जन तेरे पाया, जन्म जन्म का रोग गवाया। हरि कीर्तनु गावो दिन राती, सफल ऐहा है कारी जियो।
जिस वक्त भक्त ने तेरे नाम रूपी औषधि को पाया है, उसने जन्म मरण के अज्ञान का रोग गवा दिया है। हे हरि, तेरा यश दिन रात्रि गाता हूं, क्योंकि यही औषधि जीव के लिए सफल अर्थात फलदायक है। हरि कीर्तनु गावों दिन राती, सफल ऐहा है कारी जीव। दृष्टि तारी अपना दासु सवारिया, कट कट अंतरी पर ब्रह्मु नमस्कारिया। एक सौ विनो और दूजा नाही, बाबा नानक इह मति सारी सारी जियो। कृपा दृष्टि करके तूने जिस भक्त को सवार लिया है, उस भक्त ने घट घट में तुझे व्यापक बना करके प्रणाम किया है। एक तुझसे अलग दूसरा कोई नहीं जा, जाता जाना है। एक तुझसे अलग दूसरा कोई नहीं जाना है। नानक जी कहते हैं कि हे परमेश्वर, ऐसा मानने वाली बुद्धि ही श्रेष्ठ है। एक सौ बिनु और दूजा नहीं बाबा नानक यह मति सारी जियो। मांझ महला पंजवा, मनु तनु रत्ता राम प्यारे, सरबस दीजे अपना वारे, आठ पैर गोबिंद गुण गाइए, विसरू ना कोई सांसा जियो। जिनका मन तन परमेश्वर उस हरि के भक्तों में अनुरक्त है, उनके ऊपर अपना सर्वस्व निछावर कर दिया जाए। हे भाई, उनके संग आठ पहर गोविंद का गुणगान करें और किसी सांस में भी विस्मृत नहीं करें। आठ पहर गोबिंद गुण गाई, विसरू न कोई सांसा जियो। सोई साजन मीतु प्यारा, राम नामो साध संगति विचारा। साधु संगी तरीजे सागर कटिए, जम की फांसा जी।
सोई मेरा मन, तन तथा वाणी का मित्र है, जिसने राम नाम साधु लोगों के साहचर्य में विचारा है। संतों की संगति से संसार समुद्र पार किया जाता है और यम की फांसी काटी जाती है, अर्थात आवागमन से मुक्ति हो जाती। साधु संगी तरीजे सागरू कटिए, जम की फांसा जियो। चारी पदार्थ हरि की सेवा, पार जातु जपी अलख अभेवा। कामु क्रोधो किलविखु, गुरु काटे पूर्ण होई आशा। अगली पंक्तियों में हरि सेवा से होने वाले लाभों का उल्लेख है। धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष चारों पदार्थ हरि की सेवा से प्राप्त होते हैं। चारी पदार्थ हरि की सेवा, हरि की सेवा से ही धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष की प्राप्ति होती है। अलख अभेद हरि का जाप कल्प वृक्ष के समान है और समस्त कामनाओं का पूरक है। काम, क्रोध और पाप सतगुर के सतगुर ने काट दिए हैं, जिससे संपूर्ण आशा पूर्ण हो गई है। काम क्रोधो किलविख गुर काटे, पूर्ण होई आशा जी। पूर्ण पाग पए जिस प्राणी, साध संगी मिले सारंग पानी। नानक नामु वसिया जिसु अंतरे, परवानु गिरसत उदासा जी। अगले अंश में गृहस्थ और त्याग में कौन श्रेष्ठ है, इसका उत्तर दिया है। जिस प्राणी के भाग्य पूर्ण हुए हैं वह पुरुष संतों के साथ सारंग पानी विष्णु भगवान में मिला है। नानक जी कहते हैं, जिनके मन में नाम बसा है वही स्वीकार्य है।
चाहे वह गृहस्थी हो अथवा संन्यासी या त्यागी। मांझ महला पंजा, मांझ महला पंजवा, सिमरत नाम हृदय सुख पाया, करी कृपा भगती प्रगटाया, संत संगी मिली आरी अरी जपिया, विन से आलस रोगा जियो। जिसने हृदय के, जिसने हृदय में नाम स्मरण किया है, हरि हरि का नाम जपा है, उसने सुख पाया है। लेकिन जिन पर कृपा की है, उन भक्तों को हरि स्वयं प्रकट हुआ है। हे भाई, जिन्होंने सत्संग में मिल करके हरि हरि जपा है, उनके आलस आदि रोग मिट गए हैं। जाके गृह नवनिधि हरि पाई, तिसु मिलिया जिसु पूरब कमाई, ज्ञान ध्यान पूरन परमेश्वर प्रभु सबना गला जोगा जी। जिसके हृदय रूपी घर में नवनिधि रूपी हरि नाम है, या जिसके पास पूर्वकृत शुभ कर्मों की कमाई है, वह हरि उसे ही प्राप्त होता है। परमेश्वर ज्ञान ध्यान से पूर्ण है और सभी बातों से योग्य है, अर्थात सर्वप्रकरेण समर्थ है। खिन में थापी उत्थापन हारा, आपी इकंती आपी पसारा, लेपू नहीं जग जीवन दाते, दर्शन डिठे लैनी विजोगा जियो। परमेश्वर क्षण के बीच में स्थित करने वाला है, क्षण के बीच उठाने वाला है, अर्थात ये कि क्षण के भीतर उत्पत्ति तथा प्रलय करने वाला है। आप ही निराकार स्वरूप है और ब्रह्मांड रूपी सगुण भी आप ही है। वह जगजीवन दाता निर्लिप्त है, अर्थात विश्व सृजन के पश्चात असंग है। उसके दर्शनों से बिछड़े हुए व्यक्तियों के दुख दूर हो जाते हैं।
जग जीवन दाते दर्शन डिठे लैनी विजोगा जियो, अंचली लाई सब सृष्टि तराई। अपना नाव आपी जपाई, गुर बोहितो पाया कृपा के ते नानक तुरी संजोगा जियो। जिसने अपने आंचल में बाँध करके समूची सृष्टि पार कराई है, सो वह अपना नाम आप जपाता है। नानक कहते हैं, वाहिगुरु की कृपा से जिन्हें प्रारब्ध से पुण्यों का संयोग था, उन्होंने गुरु रूपी जहाज़ पाया है।